Imran Khan को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज दोपहर को गिरफ्तार कर लिया गया।
It's very, very scary what is happening in Pakistan.
Punjab प्रांत, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद में सेना को उतार दिया गया है।
Is Pakistan at the point of no return? Has time come for Pakistan to cease to exist?
अभी तक लगता था कि पाकिस्तान एक बहुत बड़े बारूद के ढेर पर बैठा हुआ है जो कभी भी फट सकता है, लेकिन हम गलत थे इस मैटर पे। समझाता हूं क्यों। पाकिस्तानी हुकूमत ने कई अरसों से धर्म खतरे में है और राष्ट्रवाद के नारे को चलते हुए वहां के लोगों का बहुत बड़ा
अबे साले।
माफ कीजिएगा, मैं जरा इधर उधर चले जाता हूं, बहुत बड़ा चोमू बनाया है। कहने का यह मतलब था सरकार और उनके खास तो अमीर होते रहे, लंदन में मकान खरीद रहे हैं, डुअल सिटीजनशिप ले रहे हैं, और इधर आम पाकिस्तानी नागरिक के पास बस बाबा जी का ठुल्लू ही बाकी रह जाता था। और इसी वजह से लगता है कि अब लोगों का सब्र का बांध अब टूट रहा है। वहां की सरकार और यहां तक कि वहां की आर्मी के खिलाफ बगावत की बू आ रही है। और यह सब एक न्यूक्लियर आर्म्ड नेशन में हो रहा है, एक सिविल वॉर जो इस हफ्ते लगभग छिड़ ही गई थी।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
पहले former Pakistan prime minister Imran Khan का सरप्राइज अरेस्ट, और वो भी सीधा कोर्ट परिसर से। फिर इस जबरन अरेस्ट के बाद विरोध प्रदर्शन, मैसिव वायलेंट प्रोटेस्ट और फाइनली Supreme Court की दखल अंदाजी। जब Supreme Court आकर बोली, ये सब कुछ हुआ एक एक्शन पैक्ड बावन घंटों के टाइम स्पैन के अंदर।
ये सब क्या हो रहा है?
और ये जो क्रिटिकल बावन घंटे हैं, इस पूरे बावन घंटे में एक बात पूरी दुनिया के सामने एकदम साफ तरीके से आ गई है कि पाकिस्तान में पोलराइजेशन और वहां आर्मी के खिलाफ लोगों का गुस्सा अब इस हद तक बढ़ चुका है कि पाकिस्तान बारूद नहीं, एक थर्मोन्यूक्लियर टाइम बॉम्ब के ऊपर बैठी हुई है। बस एक ट्रिगरिंग इफेक्ट और पूरा मुल्क
धुआं धुआं हो जाएगा।
इन बावन घंटों में हुए हर एक इवेंट को समझते हैं आज के वीडियो में। साथ ही साथ जानते हैं कि क्या अब फाइनली पाकिस्तानी जो लोग हैं वो बोलेंगे कि भैया अब हमें कम से कम डेमोक्रेसी की तरफ ले जाओ। ये जो पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट है जो लोगों का चोमू बना रही है इतने सालों से, क्या अब वो रुकेगा कि धर्म, पावर प्ले और करप्शन से क्या लोगों को राहत मिलेगी? तारीख आठ मई, जगह इस्लामाबाद, समय दोपहर के ढाई बजे। एग्जैक्टली इस मोमेंट में पाकिस्तान में एक्टिवेट हुआ एक बहुत बड़ा टाइम बॉम्ब, एक टाइम बॉम्ब जो पूरे पाकिस्तान को तबाह करने की ताकत रखता था। एक बहुत ही सनसनीखेज तरीके से Imran Khan को अरेस्ट किया जाता है। मंगलवार दोपहर Imran Khan इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपने ऊपर चल रहे सात केसेस में बेल मांगने के लिए आए। सारा लीगल प्रोसेस चल ही रहा था कि तभी पाकिस्तान की paramilitary force Pakistan Rangers court के अंदर खिड़कियां तोड़कर दाखिल हो गई। लॉयर्स और Imran Khan के सिक्योरिटी पर्सनल के साथ मारपीट की और Imran Khan को वहां से उठाकर वो ले गए। यह अरेस्ट पाकिस्तान की नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के कहने पर करवाई गई। ये एनएबी हिंदी में बोले तो वहां की सीबीआई और वहां की ईडी है। एनएबी की पाकिस्तान में भी वैसे ही रेपुटेशन है।
कहने को ये अरेस्ट इमरान खान के अगेंस्ट एक करप्शन केस में करवाया गया, बट असली कहानी कुछ और ही है। आते हैं उस कहानी पर। बट देश के सबसे बड़े ऑपोजिशन लीडर के अरेस्ट होते ही पूरे पाकिस्तान में ऑलमोस्ट इमीडिएटली वायलेंट प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं। इमरान खान की पार्टी pakistan tehreek-e-insaf या पीटीआई इस अरेस्ट को अबडक्शन ब्रांड कर देती है, लोगों से इंसाफ के लिए सड़कों पर आने की अपील करती है। और कुछ ही घंटों के अंदर पाकिस्तान के कई बड़े शहरों में रोड ब्लॉक्स, आर्सन, वैंडलिज्म देखा जाता है। बस फिर क्या था, इंटरनेट शटडाउन और सेक्शन 144 लागू कर दिया जाता है और प्रोटेस्टर्स के अगेंस्ट क्रैकडाउन शुरू। अंग्रेजों के हथकंडे और अंग्रेजों के कानून आज भी कितने देशों में उसी तरीके से इस्तेमाल किए जाते हैं लोगों को कुचलने के लिए। बस स्किन कलर बदला है, बाकी हुकूमत वैसे ही चल रही है। हम इस पूरे मामले को एक न्यूक्लियर बॉम्ब से कंपेयर इसलिए क्यों कर रहे हैं, ये आपको इन विजुअल से समझ में आ जाएगा कि सिचुएशन कितनी क्रिटिकल है।
We can besiege any government building at any time and we are ready to do it.
वैसे इन तस्वीरों में ही इस सब के पीछे जो असली कारण, जो छुपा हुआ कारण, जो छुपा हुआ हाथ, वो दिख रहा है। दिखा आपको क्या?
सर आपको कहा था इमरान खान को ना छेड़ना।
इस दंगे फसाद के बीच पाकिस्तान सरकार ने पीटीआई के कुछ और सीनियर लीडर्स को अलग-अलग केसेस में अरेस्ट कर लिया। Too much democracy going on in Pakistan. बात, बात इस हद तक बिगड़ गई कि पंजाब प्रोविंस में तो सीधा आर्मी का डिप्लॉयमेंट भी अप्रूव कर दिया गया। बात भी सही है, जो रायता आर्मी ने फैलाया है अब आर्मी ही समेटे है, लोगों को क्या कहना। लेकिन लोगों का फौज के प्रति इतना गुस्सा क्यों? सरकार के प्रति तो समझ में आता है, लेकिन फौज को क्यों जिम्मेदार ठहरा रहे हैं वो? इसके लिए आपको समझना पड़ेगा पाकिस्तान में जो पिछले कुछ सालों से हिस्ट्री चल रहा है उसके पीछे फौज का क्या रोल है। इमरान के अरेस्ट के साथ ही जो टाइम बॉम्ब एक्टिवेट हुआ वो किसी सिविल वॉर की शुरुआत से कम नहीं था। इतिहास के पन्ने टटोल लो, सिविल वॉर इसी तरीके से शुरू होता है जब ऐसा एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्शन होता है। पाकिस्तान में मौजूदा हालात के पीछे वहां की ऑल powerful आर्मी ही है। ऑल powerful <laughs> सिर्फ डोमेस्टिक स्फेयर में ऑल powerful है, सरहद पर ये स्टोरी कुछ बदल जाती है। दरअसल पाकिस्तान में दशकों से वहां क्या होना है क्या नहीं होना है आर्मी ही तय करती है। कौन पीएम की गद्दी पर बैठेगा, कौन सी पार्टी जीतेगी, कौन सी पार्टी हारेगी, किस मुल्क के साथ पाकिस्तान के संबंध अच्छे होने हैं, कहां घुसपैठिए भेजने, टेररिस्ट भेजने, सब pakistan army और आईएसआई डिसाइड करते हैं। पर अब वहां की आवाम फौज से कह रही है,
अरे बहुत हुआ सम्मान तुम्हारी ऐसी तैसी।
यही वजह है कि इमरान खान के अरेस्ट के साथ ही शुरू हुए वायलेंट प्रोटेस्ट के प्राइमरी टारगेट वहां की आर्मी एस्टैब्लिशमेंट बन गई है। और यह काफी अहम है कि ऑफिसर्स, मेस, रेजिडेंसेस, ये सारे जो चीजें हैं ये टारगेट हो रहे हैं। और इसीलिए हम आज के वीडियो में एग्जैक्टली ये जो करप्शन केस है ना उसके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे, क्योंकि इमरान खान के खिलाफ तो 140 से ज्यादा करप्शन केसेस और अलग-अलग केसेस है। अरेस्ट तो किसी ना किसी में होना ही था, पर इस इंटेंस पॉलिटिकल वेंडेटा कल्चर के चलते बहुत मुश्किल हो जाता है ये दिखाना या ये बताना कि कौन सा केस जेन्युइन है और कौन सा अरेस्ट फेक है।
लेकिन बीते कुछ महीनों में Imran Khan और उनकी पार्टी ने वहां के फौज से सीधा लोहा लिया है, इस पर कोई डाउट नहीं है। और यह अरेस्ट मैटर ऑफ टाइम वाला ही था। पाकिस्तानी फौज कहां ऐसे स्ट्रांग एक्विजिशंस और स्टेटमेंट्स और ऐसे आनाकानी और ये सब गाली गलौच चुपचाप बैठकर सह लेती। 8 मई को देख लो क्या हुआ। अरेस्ट से महज 3 दिन पहले Imran Khan ने शायद आर्मी का एक बहुत बड़ा रेड लाइन क्रॉस कर दिया। खान ने एक top ISI officer general Faisal Naseer पर यह आरोप लगाया कि उन्होंने Imran Khan को मारने की साजिश पहले भी कर चुके हैं और अब आगे भी करने की प्लानिंग है, यही उनको मारने की कोशिश कर रहे हैं। Not only this, Pakistani journalist Arshad Sharif, बहुत फेमस जर्नलिस्ट, उनके मर्डर के पीछे भी यही भाई साहब को इन्होंने जिम्मेदार ठहराया, नाम लेकर सीधा एक्विजिशन किया है। अब पाकिस्तानी फौज ने पहले ही इन जो एक्विजिशंस हैं इनको आ, सिरे से खारिज तो कर दिया था और Imran Khan को वार्न भी किया था कि ऐसे एक्विजिशंस मत लगाओ, एलिगेशंस मत लगाओ, पर शायद इस डिनायल से फौज भी खुश नहीं थी, उनका मन नहीं भरा, या फिर लोग भी इस डिनायल को यकीन नहीं कर रहे। लोग मानते हैं कि जर्नलिस्टों और पॉलिटिशियंस को चुप कराने के पीछे आर्मी का ही हाथ है। तो बस जब ये सारी बातें बन रही थी तो एक और मैसेज देने के लिए भेज दिया नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो को Imran Khan को अरेस्ट करने के लिए। लेकिन वो सिर्फ एक जुमला था। ये वीडियो देखो ना, यहां पर Imran Khan को जो लोग गाड़ी तक ले जा रहे हैं, दरअसल वो एनएबी के पर्सनल है ही नहीं, दूर दूर तक नहीं है। ये है पाकिस्तानी रेंजर्स, ये एक पैरामिलिट्री फोर्स है यार, वो सीधा pakistan army को वो रिपोर्ट करता है। अब आते हैं इंपॉर्टेंट सवाल पर, आखिर pakistan army को Imran Khan से इतनी तकलीफ क्यों हो रही है? इसका वन वर्ड आंसर है डिसेंट, जो कि सहने की पाकिस्तानी फौज के पास हिम्मत नहीं है। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया, बीते कुछ महीनों में Imran Khan ने आर्मी पे जो अटैक्स है वो इंटेंसिफाई ऑलरेडी कर दिए हैं। Imran Khan और उनकी पार्टी पीटीआई मानती है कि पिछले साल अप्रैल में जब उनकी सरकार को गिराया गया था तो इसके पीछे फौज का अहम भूमिका थी। फौज की आर्मी ने बिहाइंड द डोर्स काम करते हुए shehbaz sharif लेड कोalition को इस्लामाबाद में इंस्टॉल कराया। बस फिर क्या था, Imran Khan ने बोला कि अगर तुम समझते हो कि तुम डेमोक्रेसी के पापा हो, then I am also a very. और Imran Khan फिर बस हाथ धोकर पीछे पड़ गया तब से मौजूदा सरकार के पीछे। हकीकी आजादी का नारा, मास रैलीज, लॉन्ग मार्च और पता नहीं क्या क्या, सब कुछ बस एक ही डिमांड के साथ, फ्रेश इलेक्शन करवाओ, जल्दी कराओ, पहले फुर्सत में कराओ। और जनता को भले ही ये नेता टाइप लोग मूर्ख समझ ले, लेकिन जनता भी बहुत कुछ समझती है कि क्या गेम चल रहा है, आर्मी क्या गेम खेल रही है। खास करके जब पेट पर लात पड़ती है ना तो पॉलिटिकल अवेयरनेस और ज्यादा बढ़ जाती है। इसीलिए Imran Khan की पॉपुलैरिटी उनके सरकार गिरने के बाद और भी बढ़ती गई है, बिकॉज वो पब्लिक को समझ चुके हैं, उनके गुस्से को समझ चुके हैं और उसको यूज कैसा कैसे करना है ये भी समझ चुके हैं। इमरान का कॉन्फिडेंस दिन ब दिन बढ़ रहा है। हर बीते दिन के साथ इमरान के अटैक सरकार और आर्मी पर और तीखे हो रहे हैं। पर इस बढ़ती पॉपुलैरिटी में शायद इमरान ये भूल रहे हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ पेपर पर ही डेमोक्रेसी है, <laughs> रियलिटी में नहीं। हकीकत में तो आर्मी ही स्टिल कॉलिंग द शॉट्स। अरे यार, वहां सरकार आज भी ना कोर्ट्स की कम सुनती है और फौज की ज्यादा।
एक रीसेंट एग्जांपल दे देता हूं, पेश करता हूं आपके सामने। पाकिस्तानी Supreme Court ने पाकिस्तान सरकार और इलेक्शन कमीशन को हाल ही में आदेश दिया कि पंजाब प्रोविंस में मई 14 तक इलेक्शन कंडक्ट करवा दिए जाएं। पर पता नहीं इंस्टीट्यूशंस ने क्या सोचा, क्या नहीं सोचा, क्या देखा, क्या नहीं देखा। कोर्ट के ऑर्डर्स को वहां की सरकार ने इम्प्रैक्टिकल बोल के सिंपली, प्लेनली, ब्लंटली बोल दिया, आ, नहीं, नहीं करेंगे, जाओ जो करना है कर लो, इग्नोर कर दिया। इसको कहते हैं डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस का डीके, जो कि पाकिस्तान में कई अरसों से चल रहा है। खैर, टॉपिक पर वापस आते हैं। बीते महीनों में पाकिस्तानी आर्मी ने Imran Khan की बढ़ती पॉपुलैरिटी को देखा, काफी डिस्टर्ब हो गए हैं, क्योंकि इमरान जिस तरीके से लोगों को अपने पास कर चुके हैं, एक मास मूवमेंट बिल्ड कर चुके हैं, उससे यह बात तो साफ है कि अगर कल चुनाव कराओगे तो आपकी जो पपेट कोalition गवर्नमेंट जो आपने बैठाया इस्लामाबाद में मास्टर स्ट्रोक सोच के, उसका तो खात्मा हो जाएगा। अब एक तो अमेरिका से पैसे मिलने बंद हो गए, अब कल इस नेता टाइप लोग इस Imran Khan की बात भी सुननी पड़ेगी खरी कोटी।
गजब बेइज्जती है।
और अगर आर्मी आज बेइज्जत हो रही है तो इसके पीछे भी अच्छे कारण हैं। अनप्रेसिडेंटेड इकोनॉमिक क्राइसिस, पाकिस्तान के लोगों की जिंदगी ऑलरेडी तबाह हो चुकी है, महंगाई आसमान छू रही है, पूरा देश का दिवालिया निकल चुका है, उसके ऊपर अल्लाह का कहर, अर्थक्वेक और बाढ़ भी आ रहे हैं, पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज की मार भी झेल रहा है। इसके बीच में जब सरकार काम नहीं करती है, फिर सरकार को आर्मी पीछे से चेंज कर देती है, तो गुस्सा आर्मी पर आएगा ना। लेकिन पाकिस्तानी फौज अपना डोमिनेंस सिक्योर करने के लिए कुछ भी कर सकती है। Imran Khan बार बार एक ही बात कह रहे हैं कि फौज उन्हें मरवा देगी, फौज उन्हें मरवा देगी, लेकिन फौज भी एक इंस्टीट्यूशन ही तो है, एंड एज एन इंस्टीट्यूशन उसकी भी यह दिक्कत है कि जब इतनी एक्सट्रीम पोलराइजेशन हो जाती है एक देश में तो उससे वो भी नहीं बच सकता है। तो पाकिस्तानी आर्मी में भी तो at the end of the day Pakistani लोग ही तो सर्व कर रहे हैं, वो इंसुलेटेड तो है नहीं, तो वो लोग भी वो सब प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं जो बाकी पाकिस्तानी लोग फेस कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि इमरान के इस मूवमेंट ने pakistan army और उसके अंदर भी एक इंपैक्ट किया है। आर्मी के अंदर भी विजिबल डिफरेंसेस हैं कि इससे कैसे डील किया जाए, क्या गोली चलाई जाए या नहीं चलाई जाए। यही हाल वहां की जुडिशरी और बाकी इंस्टीट्यूशंस में भी है। इस सबसे पाकिस्तान की जो टॉप ब्रास है, आर्मी की टॉप ब्रास है, वो ज्यादा और बौखला गई है। हमारा कंट्रोल तो स्लिप कर रहा है, हमारी आर्मी के लोग हमारी बात नहीं सुनेंगे, अब ऐसे कैसे काम चलेगा। लेकिन Imran Khan भी कोई दूध का धुला हुआ नहीं है। मजहब और जिहाद का इस्तेमाल करके आर्मी और नेता लोग जो इतने सालों से लोगों का मजाक बना के रखे हैं, डेमोक्रेसी का मजाक बना के रखे हैं, अब वही काम फिर से हो रहा है। अब इसे आप मजबूरी कह लीजिए या आपदा में अवसर कह लीजिए, लेकिन इमरान वही मजहब और जिहाद का खतरनाक खेल खेल रहे हैं, आवाम को अपने तरफ कर रहे हैं, रिलीजन के नाम पे कर रहे हैं। अब एक तरफ से यह देखिए कि एक लेवल पर पाकिस्तान उसी खतरनाक रास्ते पर चल रहा है जो उसे सालों पहले छोड़ देना चाहिए था, चाहे वो डेमोक्रेसी के नाम पर चल रहा हो, लेकिन रास्ता अभी भी वही खतरनाक वाला है। और जिस आर्मी के खिलाफ आज कप्तान साहब ने मोर्चा खोल के रखा है, वो अभी कुछ ही दिन पहले सेम पेज पर थे। अरे हेट स्टोरी तो अभी बनी है, कुछ दिन पहले तो इमरान खान और आर्मी इलू इलू चल रहा था। यही नहीं, बीते एक साल में इमरान ने यह भी साबित कर दिया है कि वो कितने रजे हुए पॉलिटिकल प्लेयर बन चुके हैं। अब कंसिडर करिए ये बात, एक देश जहाँ महँगाई हद से ज्यादा बाहर हो चुकी है, फॉरेन रिजर्व्स का बेड़ा गर्क हो चुका है, करेंसी गिरती जा रही है, एसेंशियल सप्लाईज खाने को नहीं है, दाने दाने को लोग मोहताज हो गए हैं। क्या आपको लगता है कि इतनी भसड़, इतनी महँगाई सिर्फ एक साल पुरानी सरकार कर सकती है? कुछ ही महीनों में क्या पाकिस्तान की इतनी बुरी हालत हो गई है? अब जाहिर सी बात है कि उससे पहले लोगों की हालत ऑलरेडी नीचे जा रही थी, उससे पहले के सरकार के भी एक्शंस रिस्पॉन्सिबल है, जैसे खुद इमरान खान, जिनकी पार्टी 2018 से 2022 तक पावर में ही तो थी, लेकिन जवाबदेही से बचने के लिए इमरान ने बहुत स्मार्टली सारे सवालों को अपने से अलग कर दिया, किसी और तरफ डायरेक्ट कर दिया। उन्होंने पाकिस्तान के हताश लोगों को धर्म और नफरत की गोली फिर से दे दी। उन्होंने पैशन, उन्होंने इमोशन का इस्तेमाल किया और सारा गुस्सा डायरेक्ट कर दिया मौजूदा सरकार और आर्मी के ऊपर। मास्टर स्ट्रोक। हालात तो इतने बिगड़ चुके हैं कि अब एक आक्रोशित भीड़ लाहौर के कोर कमांडर के घर में जब तोड़फोड़ कर रही थी तो वहाँ से कुछ प्रोटेस्टर्स ने korma, Coke, tomato ketchup, strawberry, यहाँ तक कि गार्डन में घूमता हुआ सुनने में आया कि मोर भी था, उसे भी उड़ा के ले गए। लेकिन यह सब तो तभी समझ में आता है, चलो किसी के ना किसी गरीब के काम आ जाएगा। ऐसे इकोनॉमिक कंडीशन में भीड़ का यह सब लूटपाट करना समझ में आता है। अबे लेकिन ये क्या है? तोप, अरे लोग तोप को भगा के ले जा रहे हैं, वो भी नकली तोप, इसका क्या करोगे? हो सकता है पाकिस्तानी आर्मी ने कारगिल में इसी तोप का इस्तेमाल किया हो। अंग्रेजी में एक कहावत है, all's well that ends well, यानी अंत भला तो सब भला। ये कहावत पाकिस्तान पर लागू नहीं होता है। पाकिस्तान Supreme Court ने ऐन मौके पर कम से कम एम्पायरिंग तो कर दी, सरकार और आर्मी के बाउंसर को नो बॉल घोषित कर दिया, फॉर्मर पाकिस्तानी स्किपर का अरेस्ट इलीगल करार दे दिया, जेल से रिहा करने के ऑर्डर दे दिए। इससे लोगों का जो गुस्सा है, सिविल वॉर की जो हालत उत्पन्न हो रही थी, वो कुछ हद तक तो काबू में आएगी। ये कहे तो ये जो बावन घंटों का केओस है, पाकिस्तान Supreme Court ने आकर ये जो टाइम बॉम्ब है, इसकी जो टिक टिक करती हुई टाइम बॉम्ब, इस पर पॉज बटन दबाया है, लेकिन अभी ऑल इज वेल नहीं है, एंड वेल नहीं है अभी कहीं तक, क्योंकि हालात अभी भी नाजुक है। ये Supreme Court के थ्रू लाई गई नाजुक ये जो शांति है, ये जो टेन्युअस पीस है, ये कभी भी टूट सकती है, क्योंकि जिस तरीके से मौजूदा सरकार कोर्ट के ऑर्डर पर सवाल जवाब कर रही है, हालात फिर से बहुत जल्द बिगड़ सकते हैं। पाकिस्तान आज पूरे एशियन सबकॉन्टिनेंट के लिए एक सबक बनकर बैठ गया है कि जब आप किसी भी एक इंसान को, एक इंस्टीट्यूशन को सुपर पावर दे दोगे तो देश का यही हालत होता है। जब आप किसी भी देश या देशवासी से ज्यादा बड़ा मजहब को कर दोगे तो यही हालत होता है। DESHBHAKT पर हम तो ऐसा ही होप करेंगे, ऐसी ही आशा रखेंगे कि पाकिस्तान की आवाम अब यह मांग करे कि डेमोक्रेसी की बहाली हो, आर्मी वापस अपने कैंटोनमेंट में जाए, अपना काम करे और देश के जो असली मुद्दे हैं, एजुकेशन, हेल्थ केयर, इन्फ्लेशन, इस चीजों पर बहस हो तो बेटर होगा, ना कि पूरा देश एक न्यूक्लियर टाइम बॉम्ब पर बैठा हो।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।